रखा। और साइन के लिए क्या याद रखना है कि sine is an increasing function. Hello, आज जिस टॉपिक पे हम समझने वाले हैं वो trigonometric ratios of standard angles. Standard angles का जो पूरा टेबल है ये तुम्हें पता है 8.2 का एक्सरसाइज में क्लास 10 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या होता है ना, अक्सर ये वैल्यूज़ बच्चे भूल जाते हैं टू पुट करेक्टली, तो इसको भूलने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। मैं बोलता हूँ सबसे ईजी चीज़ है, लेकिन remember don't try to memorize it, ठीक है। अंडरस्टैंड कैसे है इसको याद रखने के लिए बहुत सारा फंडा भी देते हैं टीचर्स कि ऐसा ऐसा है, कुछ है, उसको पहले याद रख लो, उससे याद रह जाता है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर तुम इसको समझोगे कैसे आया है, you will be at a rather greater advantage, क्योंकि तुम जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो वो सारा अंडरस्टैंडिंग तुम्हें हेल्प करेगा। चलो देखते हैं कि कैसे इसको समझ के याद रख सकते हैं without even give it a slightest effort also. So let's see how it works. So पहले ये जो साइन है ना, ये शायद तुम्हें याद रखना पड़े, बाकी कुछ नहीं। लेकिन ये जो याद रखना पड़ेगा ये भी इजी है, क्योंकि तुम्हें याद रखना चाहिए sine is an increasing function. तो साइन 0 से 90 डिग्री तक 0 से स्टार्ट होता है और 1 पे ख़त्म होता है। मतलब 0 से स्टार्ट होता है, फिर 30 डिग्री पे वन बाई टू होता है जो कि पॉइंट फाइव है, फिर 45 पे वन बाई रूट टू होता है जो कि पॉइंट फाइव से थोड़ा ज़्यादा है, पॉइंट सिक्स पॉइंट सेवन ऐसा कुछ है। 60 डिग्री पे रूट थ्री बाई टू होता है जो कि point eight five something like that, और फिर 1। तो ये जो तीन वैल्यूज़ है या पांच वैल्यूज़ है तुम्हें याद रखना कि sine is an increasing function, so from 0 to 90 it will increase from 0 to 1 also. ये इतना ही तुम्हें याद रखना है, बाकी सब अपने आप निकलते जाएगा। As you solve problems you will also remember it. So अगर साइन हो गया तो cos कैसे है? Cos is exactly the reverse order of sine, ठीक है। ये याद रखो कि साइन इंक्रीजिंग है 0 से 90 और cos डिक्रीजिंग है 0 से 90, वही वैल्यूज है। जैसे कि cos 0 वही है जो साइन 90 है, हाँ, तो यहाँ से 1 और रिवर्स में root three by two, one by root two, one by root two और 0। ये याद रखना कि sine is increasing function, cos is a decreasing function. तो अगर मुझे साइन याद है तो cos साथ में फ्री में मिलता है, ठीक है। तो इस हिसाब से cos 45 और साइन 45 दोनों सेम होते हैं। ये क्वेश्चन भी आता है कि कौन से एंगल के लिए साइन और cos सेम होते हैं। So this is also there. So cos is a reverse function, right. Then comes cosec. Cosec पे आ जाओ। अब cosec जब निकालें, cosec को भी याद नहीं रखना है। cosec भी बहुत, इसके लिए छोटा सा चीज़ तुम्हें याद रखना है कि cosec is actually the reciprocal of sin theta. अगर इतना तुम्हें याद है तो cosec निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। तो साइन का रेसिप्रोकल, जीरो का reciprocal something divided by zero is undefined, one by two का two, one by root two का root two, two three by two का टू अपॉन रूट थ्री और वन का रेसिप्रोकल वन। तो अगर तुम्हें ये याद है कि cosec is reciprocal of sine, then you know this, ठीक है। एस का रेसिप्रोकल सी, स्टार्टिंग इनिशियल देखो एस रेसिप्रोकल इज सी। वैसे ही cos को देखो, cos का इनिशियल सी है, उसका रेसिप्रोकल will be S. तो इनिशियल्स का भी उल्टा होता है, एस का सी है और सी का एस है। इसी तरह sec निकालना है, secant theta, it is reciprocal of cos theta. So इसको भी याद नहीं रखना है। अब देखो सिर्फ एक ही चीज़ हमने याद रखा, only sine and rest will follow. Cos उसका रिवर्स हो गया ऑर्डर, cosec साइन का रेसिप्रोकल हो गया और sec cos का रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब वन का reciprocal one, root three by two का two upon root three, one by root two का root two, one by two का टू, और something divided by zero is undefined. और sec और cosec भी आपस में देखो ये भी रिवर्स ऑर्डर है, sec इन्फिनिटी से वन तक जा रहा है, कोस, अ, cosec सॉरी sec वन से इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है, तो ये भी आपस में रिवर्स है क्योंकि उनका बेस फंक्शन जो है जिसके रेसिप्रोकल होके वो आए हैं वो भी रिवर्स्ड है। सो इस हिसाब से इसको भी याद रख सकते हो, लेकिन ये अच्छा तरीका है। इसके साथ क्या होता है फ़ायदा, ये भी तुम्हें याद रहता है, ये भी ज-, बहुत ज़रूरी है कोई भी क्लास टेन बच्चे के लिए। अगर ये याद नहीं है तो कैसे क्वेश्चन सॉल्व करोगे, ठीक है। तो उसके बाद tan पे आते हैं। अब tan क्या है, tan is P by B which is sine upon cos, opposite side by adjacent side. तो साइन और cos को डिवाइड, ये याद रखना पड़ेगा। देखो टेबल के साथ साथ ये तुम्हें फ्री में मिलता है और इसके साथ साथ टेबल भी फ्री में मिलता है, तो they are you know reciprocating each other. तो ये तुम्हें याद रखना है कि tan साइन अपॉन cos है, तब तुम्हें टेबल में tan याद रखने की जरूरत नहीं है। तुम कभी भी साइन का या-, वैल्यू याद कर सकते हो और cos का तुम्हें क्वेश्चन करते करते याद रह जाएगा। उसके बाद tan अपने आप डिवाइड होके आ जाएगा। कैसे, zero by one is zero, one by two by one by root three by two which is one upon root three, one by root two by one by root two same values है one, root three by two by two, ध्यान से देखो root three by two by one by two क्या होगा, root three, one upon zero again undefined. तो वैसी तरह tan भी हमने याद नहीं रखा बच्चों, tan को भी हमने साइन और cos को डिवाइड करके निकाल दिया, ठीक है। तो अब सिर्फ साइन से सब कुछ चल रहा है। अब लास्ट में cot, अब cot को या तो ऐसा याद रखो कि Cos by sine है, या फिर ऐसे याद रखो कि it's the reciprocal of tan, ठीक है। cos बाई साइन भी कर सकते हो, रेसिप्रोकल ऑफ tan कर सकते हो। रेसिप्रोकल ऑफ tan करने से ईजी होता है क्योंकि उससे तुम्हें tan धीरे धीरे याद रहने लग जाएगा। देखो as you practice so you will remember very easily, ये कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। इसी को लेके थोड़ा जो बच्चे थोड़ा वीक होते हैं उसी को लेके प्रॉब्लम में रहते हैं कि ये वैल्यूज़ मैं याद रख कैसे रखूँ, हमेशा क्या देख के करूँ, देख के प्रैक्टिस करो, लेकिन इतना प्रैक्टिस करो कि याद रह जाए, ये सीक्रेट है। सो cot जब निकालोगे तो tan का रेसिप्रोकल, जीरो का reciprocal is undefined, one by root three का रूट थ्री, वन का उल्टा वन, रूट थ्री का उल्टा वन बाई रूट थ्री और इन्फानाइट का उल्टा जीरो। बहुत ही बड़ा number infinite, if you divided by one the result will tend to zero. So if you see clearly, सिर्फ साइन याद रख के पूरा टेबल हमने लिख दिया, सिर्फ साइन याद। जीरो से नाइन्टी डिग्री ये तुम्हारा कोर्स है, ठीक है, ये क्लास टेन का कोर्स है। क्लास जीरो से नाइन्टी में इंक्रीजिंग है और ये डिक्रीजिंग है। तो अगर इतने चीज़ें तुमने याद रखा, इससे तुम्हें और बहुत सारे चीज़ मिलने वाले हैं। क्या कि cosec इंटू साइन वन होता है, sec इंटू cos वन होता है, tan इंटू cot वन होता है, ये सब चीज़ें भी साथ में मिलने लगेंगी। तो अगर इस तरह से तुमने टेबल को याद रखा, I believe you will understand not only the standard angle values, you will also understand the ratios which are behind it, ठीक है, जो तुम्हें आगे हेल्प करेगा आइडेंटिटी सॉल्व करने में। So I hope you will use this video to your advantage and practice a lot. Okay, take care, thank you, bye bye.